अजीज बेनगाईयों अभी वक्त हुआ जाता है कि हम अपने सेग्मेंट के अगले हिसे में जाएं अभी मैं आपकी भर्पूर तालियों में बजारिश करेंगा रेवर्डेज रोशन से कि प्लीज वो आएं और आज के टॉपिक से हमारे जिनों को और हमारी सोचन को बढ़ेंगा जनाब अरदेज रोशन कार सबको सलाम और तमाम मेरे प्यार करने वाले चाहने वाले सबको ही मैं खुशांदीन कहता हूं और शुक्रिया भी अदा करता हूं कि वो हमारी मुस्तर सी काल पे यहां पे तुश्रीक लाए तो उनके लिए बरबूर तालिया जो आए हैं और जो बढ़ाता हूं आपको नाम से तुशांदीन हैं और यहां एक बड़ी अजीब कफियत है मैं काल में जिससे हम सब गुजर रहे हैं तो आईए हम अपने आखे बंगे रहें कदूस महरबाब आजमान जमीन के खाली हम तेरे नहायत शुक्र बजार हैं तो हमारा खुदामन है तो हमें दुखों के उस जहन्नम से ऐसे मुलक से निकाल के लाया ताके हम जिन्दगियां पाएं और कस्रस से पाएं और हमें बहुत जल जो तो ने हमारे लिए मुलक तियार किया है तिसरा मुलक तियार किया है जो तुने एहद का मुलक हमरे लिए निकाल है एहद का अलागता हमरे लिए निकाल है वो तो हमें जरूर थे अमें अब दिल तो करता है कि अन्म अच्छास साब के बाद कोई बाद ना की जाए जो कलाम उनों ने सुनाया है और जो बाद की है उनका तो टॉपिक और मौजू ही कमाल था मैं चाहूंगा कि आप मेरे साथ कलाम में जरूर शरीक हो और एक हम दो चीज़ों को देखनेंगे उसके बाद हम अपने सारे मामौलाथ को यहां पे देखेंगे कि किस तरह यहां पे अपना बग्यावकद गिजारना है और खदा हमें उसमें हमारी क्या रहमाई करता है खुदा के फिरिश्टे खुदा के लोग जो यहामें में वजूद हैं और हमें इसी खाने के लिए और समझाने के लिए जनको खुदा ने यहाम पे एमारे साथ इन जाना किया है वो किस तरह हम उनकी बात को किस तरह समख़ए sprัक है मुझ लिए तो अजी बहुत ही छूटा सा चुके उन्होंने कहा है तो दाईपाते भूल जायाue के पैलमेंट्री बाते शुकी बाते तो मैं फिर वी जशारत करूंगा कि हमें यह देखना है कि पुराने अंदामे में बिल्कुल ट्रेमरी को ही इक सिद्ध सवाल काम है वो किस पे है और मुझे बदा सब को आता है और इसके बाद जो मैथ्यू है मत्ती है और इसके एंट तक जब भी आज जिसकी बाद चाले थी वो नारफ कम खाश्वा है वो किया है और इस पे मैं सिर्फ हाज एक बाद आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि बाइबल एक लफ हमने सुना है पड़ा है अपनी दौाओं में अपने हर तरीके में हम उसे शुमार करते हैं बाइबल हम ये कहते हैं जी ये असमानी खताबों का मजबुआ है ये हैबली खताबों का मजबुआ है तो बिसिकलि ये बाइबल है क्या बाइबल का मतलब है क्य कोई बन्दा मेरी मदफ करेगा जिसको यहzan हो या खबर हो के Bible एक क्या Bible पेशर इंस्ट्रेक्शन्स पी इसे क्या है बेसर गुन्यादि उन्यादि बेसर इंस्ट्रेक्शन्स कौंस ही basic instructions before पहले before leaving earth B से and D से कह एर basic B basic instructions हताया क्या है instructions क्या है कि हमें जो सिखाया गया कि हम ने आपने जो यहां की जिन्दगी है वो कैसे गुजाना है बेसिक इंस्ट्रेक्शन्स बीफो यह जमीन छोड़ने से बेले बीफोर लीवी अर्थ इस जमीन को छोड़ने से पहले हमने क्या त्यारी करें को पर जाना है उन्हां परताउस की बात कि यहां बहुत आप एक कम यह हमना अरफ चला किया बहुत अब साथे है ना कि कैसे दूलए है और क्या मैं इस इलम से वाकफ हूं क्या मैं इस इलम से जो बेसिक इंस्ट्रेक्शन्स जो बन्याती असुल है उन असुलों से मैं बाइबलम कर्दश के उन असुलों से वाकी हूं decisive है आप अप और बात देखेंगे कि हम यहां पे बहुत नराज हों, बहुत नराज हों,ojक टूसरे से और यार इसने तो मुझे राशनी लेने दिया, किसने मेरा नाम there साकर दबा दिया, किसने मुझे कराया लेने दिया एंगरी हो गया तो कोई साभ अब पड़ेगा ये इफसियों चार बाप उसकी 26 है आपको मुझे ये बाद में ज़रा को उत्तु में बढ़े तो ज्यादा अच्छा लेगे लिए ज़र पास ये कुछ में लिखाए आप उत्तु में लिखाए आप उत्तु में को बढ़ दे आमल करो मगर मपर कुणा है Hmm हम यहां क्या कर China कर रहे हैं है उसआबी कर्रे chef गुष। ऑर गुनावी कर रहे है वाकिछ चाहां है हुआ है सूरज के ढूले तक इस सुरज के सुब ने recognize तुम्हारे खुफगी ना रहे सूरज के यह कित्रे लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है कि हम सबने पढ़ा हुआ है काश आपने इसके अमल भी करें अपने आपको चांचे अमल करने वाले हों कि आप पढ़ा तो है सब लिखा है ओके लिखा है तो ठीक है जी कि खुफगी ना रहे लेकिन क्या हम ऐसा करते हैं ऐसा होता है तो यह ऐसा मुमकन ही नहीं है अगर यह मुमकन नहीं था तो यह लिखा गया यह मुमकन नहीं था तो क्यूं लिखा गया कि तरी खुफगी ना रहे क्यूं जो लोग रुजाना की द जो दुआ है, समानी दुआ है, उसको समझते हैं, हाँ भई, ऐ खुदा मुझे माफ कर, क्या है अमीद करता हूं, कि मैं दूसरों के गुना, माफ करता हूं, क्या मैंने किसी का गुना माफ, तो फिर मैंने ये कैसे, पढ़ लेता हूं उसी दुआ, दौरबानी भी पढ़ जा दौरबानी पढ़ लेता हुआ है, ठीक है, रुदीन है रही, किसी को माफ किया है, या नही गिया, जगड़ा भा, खत्म हुआ, या नही हुआ, कि तो बात ही नहीं है, हमें एक दूसरे को मुआप करना है है, तब ही आप दौरबानी पढ़ सकते हैं, ये दिए कि माफ भी जिनाब भगजबी राख लिया नफरत भी कर ली ये दो कुष्टियों में काम नहीं चलेगा कि आप एक कुष्टी में जिनाब आप आपने वो बुराईयां भी कर रहे हैं नराज भी हैं एंग्री इपसियों के देखे ला कितनी खबसुरत बाल लिखी नो चार बाद उसकी 26 गुसा को करो मगर गुना ना करो सूरज के डुबने तक तुम्हारी खुफ़की न रहे और किसको मौका न दो और अबलीस को मौका न दो अब यहां हर लमा हर एक जगा पे आपको अबलीस आपका पिछा करता हूँ आपको नज़राता है उसकी तनी फोज़े हैं अगर खु वाध्शाओं का मालिक है उसकी सथनदें है तो श्टान को अब क्या समझते हैं पावर्फुल है कि नहीं हमने अपना गुना किसी के उपर तो रखना है ना कि ये श्टान में मुझसे पर रहा लिया ये श्टान ने ऐसा कर दिया उसको कभी मौका उसको हमेशा उसके नाम पे इसके मुझ बेकाल के मलते रहते हैं तो ये अपने दल पे दो जांके पलबल गिल हमारे पिछे लेगे वे वे लोगे वो को हो गया श्टान तो मौका ना अब बलीज को मौका कैसे हम चाते हैं ये दर पढ़ना चाहता हूं ज़रा चोरी करने वाला फिर चोरी ना करें बलके अच्छा पेशा अफ्तियार करके हाथों से मेनत करें ताके मुहताज हो देने के लिए उसके पास कुछ हो कोई गंदी बाद तुम्हारे हमों से ना निकले कोई गंदी बाद कोई गंदी बाद तुम्हारे हमों से ना निकले कोई गंदी बाद तुम्हारे हमों से ना निकल ताके उस से सुनने वालों पर फजल हो क्या हो तो क्या हम यकीन रखते हैं कि जो आपने खुदा का कलाम सुना है ये खुदा का कलाम है किद्धे यकीन रखते हैं आपका यकीन है ये खुदा का कलाम है तो फिर इस बात को समझें आप कि आप वाक्या ही जो आपके मूँ से बाते निकलती है वो अच्छी होना जाए और अगर हम इस बात को ही समझ जाए सिर्फ इफसियों के ख़त को ही समझ जाए इफसियों में लिखा गया ही समझ जाए कमाल तो अभी तो हमने फिर अज़ चुरू बात की शुरू कर बैठें अलिमेंटरी बात के तो बहुत पुरानी बात हो जाएगी और इसके तो बड़ा वक्र चाहिए होगा यहां तो हमें इतना नहीं भैरना जितना आप इतना शुबा बना आगे बैठें हम कमाल और इतना इतना बातों को करेंगे चैदा सा मुम्किन ना हो लेकिन हर शक्स हम क्या है खुदा के शुगिर्द हैं या बेटे हैं मैं तो शुगिर्द हूँ हम शुगिर्द हैं कि या बेटे बेटियां बनके बैठे हैं और शुगिर्द का काम क्या है यह सुर्ण सिंफिक जो शुम्टन किया करते थे शीखते थे और वहाँ शीखाते थे disciple ship था मतलब क्या था discipline एक discipleship discipline वह disciple ship में discipline ही नहीं है तो यह जो शुक्त है है एक वेटे का गागा तर फैठे कि जाम उसके बेटे मैं बेट comprehension विद्र शिएरत असला तो आप गड़ पर गड़ रहे हैं ना एक बात पर चले क्या आप हैं क्या अभी जैसा पारिस्वाम ने बताया भी हम भी है कौँ अभी तक तो हमें इस मैंने उनोंने कहा जी यसम सिक्षिन के लिए यहूदियों के लिए वर्यक्लिया तो फिर हम कौन हैं भी हम यहूदिय के क्रिस्चन है यहूदिय है यह क्रिस्चन है इस पर फिर एकले नेक्स्ट सेमिनार में उसरे बात होगी भी हम हैं क्या हमें अपीता कुछ नइब THAT और हमें कुछ नहीं हा पी आपको नाम मिला अनवर शुदा है अपने का लिगा उसका नाम गया होगा तो उसका नाम मान गया था हमें का अपना की अपना इसने हमें जो निस्पत दी है ख़दा ने वह है दूसरी बार मुझे बार बर कहा जा रहा है लिगे टाइम टाइम को आप बास थोड़ी से लेकर दो चर बाते मैं अपने यहां पर तजर्बी की एक यहां पर आपको जो आपको करज करना चाहता हूँ तो बताना चाहता हूम बड़ी जरोरी है बते कि हमारे हम जो सब यहां पे मजूद है और मेरा खैल दो हजार बारा वाला यहां पे कोई नहीं होता है 2012 से आप और कोई 2012 में आया हो और इसके लावा 2012 में और सुर्फ दो है और कोई नहीं है 13 में किंदे लोगा हम 13 में लोग थे 13 वाले लोग यहां पर भी मजूद है और 14 वाले लोग यहां से जा चुटे हैं यह पता आप तो 13 वाले 12 वाले यहां पर लोग मजूद है 12 वाले भी मजूद है 13 वाले भी मजूद है लेकिन 14 वाले हालें में जा चुटे है तो यह क्या है यह क्माल ले तो और क्या है यह क्माल था ना किसका क्माल था यह सारा हम 12 वाले बैठे हैं पिर्माले बैठे हैं बही एक बंदा आया जनाब 14 में 17 उसके अफ्राद हैं बच्चे यह और वो जनाब जाके एक मैना हो गया रटने पैठे ले तो यह क्या है यह बात हमने जरा समझ नहीं है कि किया उसका क्या राफता था खुदा के साथ और कितने लोग हैं जो आईडिसी में जाते हैं डेली अभी भी भी जाते हैं बहां नजीर साथ हो इनको अप गया मसला होगा है एक ही खुदा ने इनको तयार किया पहले जब इनकी बीवी आडिसी में नहीं थी तो यह जाते हैं कितने लोग हम आईडी से तो बुरा समझ रहे हैं आईडी सी बड़ी बुरी चीज़ भई ऐसा कुछ नहीं है यह बात समझो आज जो आपको बात बतानी उसको दरा बड़े गौरत अमने बाता की है एहद किया कि यहां पे खुदामद मजूद है खुदामद अपने लोगों में बैठा हुए है और यह सब बाते हैं यह सब रहत हम उसके सामने का रहे हैं इस बात को समझे ख़रा हम उसके सामने बैठे हुए हैं और यह रफ्यूज और डेवर्ड जो कि अमेरिका के चर्च है उन्होंने हमें यह चाना इस मसले में चलिए हम लोगों को थोड़ा सा वरेनस करें, लोगों को समझाएं हमें को यह रूण नहीं कहा यह साब बहुत से लोगगों की तरहरे हैं असा कुछ नहीं आै लेकिन जो खुदा के बात है यह और गोदा हमें में में मुजूर है एक प्रासस है, IBC एग प्रासस है, जो लोग इस बात को समझते हैं, देखें हमारे पास भी जेंए नहीं है, वो भी या रिसक है ना, हमारी जिदेकी थी ही रिसक में, रिसक में थी हो विद्चांगे, उसको बचाने के लिए अपने बच्चों को, अपने अच्छे दिनों के है यार हम तो हमारी महां थोड़ जाए मुला से नहीं हमारी जान थो जाए एक तांग नजर बंडें जा हैं हमें जी नहीं यदे कभी हमने की काहानी लिख़ जो भी लिख सची काहानी है हमने im पन्नेलो लिखा भी ठीग है अब यहां आके हम छोटे छोटे मस्क्रों से डारे हैं किया रहा है डाफ है ओड़े पकड़े हैं वह अब जब पर वीजा नहीं है तो पक्राप्लम नहीं है लेकिन वीजे लिगवाने के पैसे नहीं है अब जो 2013 से लोग हम यहां पे मजूद हैं शुरू में हम इदर फेबररी में आगया थे तेरा में तो जो यहां पर आके हमने सीखा जो हमें खुदा ने मुदले तरीखों से सीखाया हमारे हमने अपने हाथों से उर्द उच्छ के शुरू किया था हम इन वो लोग थे फॉंड और उनमें और शायद कोई हैं पॉर्द उच्छ का तो हमने शुरू किया जो था हमारे पास हमें शेयर किया अपना इसार डाला और हमने छोड़ा नहीं हो खुदा का गार है चर्च है और लास्ट क्रिस्मस में भी जो भी घुज़रा है क्रिसमस अभी पिर आने वाला है कित उसके बाद पचास-पचीस लोगों का राशन दिया है कि ठीक है जो खुदा हमें ऐसे बरतन अपने बरतन चीज़ इस्तमाल करता है हमें और अगर ये क्यों है चपए महाला लगने को उसने हमें इसत्यार दिया ये देखिए कैसी बात है या अपने अपने अजीज़ों को बादो अब वो खुद ही देता है हमें अब लोग इसमें प्रिशान है हमारे दोस्त बहुत हमारे जीज़ हमारे बहुत महबत करने वाले अब ये मेरा मस्वा नहीं है ये खुदा का मस्वा ये खुदा का मस्वा है तो उसने कहा है तुम दिया करो तुमें दिया जाएगा तो हम यह आदद भी डालें अपने आप और दूसरी क्या बात है हॉसलिक एंकर्ज की यह तो नराज है ना अफ़ार से गुस्से में है तो चीज़ कर जा कितने लोग हम देख रहे हैं हमें पता चलता है UNO से उनकी वैबसाइट से और लोगों से और कई लोगों मिंते किये हैं किस चीज़ की वैड़नेस है किस चीज़ की वैड़नेस इस बात यह है बाई क्या वापस मत जाओ यह वापशी की प्लांगे ना करो आई तो पुछ भी हो सकता है अभी तो बड़े अख़बारों में आ गया है वहां पर दाज साब कुछ कभजा करने वाली है डैस जो है असीसी जो है उसे पर कब्जा करने वाली पाकस्तान पे तानबा तो हम पहले ही मजूद थे हम कहते हैं उनके डर से आप बाके आए हैं बाके है तो पुर तुम वापस को बाके वहां जा रहे हो तो इन चीज़ों को समझो और आप कोई भी चीज़ दुनिया में है मैंने का प्रॉसस के बगार नहीं हो सकती है अगर आप योगनों से कोई अच्छी तोब को रखते हैं उसको आपने अच्छी बात बताई है अब अपने टाइम को शाट करना जाते हैं तो उनके अस्मूज को प्रेंसिपल्स को समझेंगे अब समझेंगे नहीं अब मुच्पिन आप आपका बगता लिंदरों होता जाएगा